प्रयागराज के बॉयज हाई स्कूल में हम हैं और Rita bahuguna Joshi और उनके पति पूरनचंद जोशी जी भी हमारे साथ हैं। आ, मैम आ, कैसा चल रहा चुनाव?
भाई चुनाव में उत्साह बहुत है पूरे देश प्रदेश में और आप देखिए कितनी बड़ी संख्या में महिलाएं और युवा निकल रहे हैं। तो जो पहले जिम्मेदार लोग वोट देते थे सिर्फ सीनियर्स, अब ये युवाओं का भी उत्सव हो गया है और इसमें चुनाव आयोग की बहुत बड़ी भूमिका है। उन्होंने नए एनरोलमेंट्स कराना, लोगों को उत्साहित करना, युवाओं को जोड़ना, अट्ठावन लाख नए मतदाता बने हैं, युवा हैं अधिकतर। और ये बूथों को
लेकिन टफ फाइट बताई जा रही है इस बार बीजेपी के लिए।
हम तो प्रयागराज में सब सीटें जीत रहे हैं और जिस तरह के रुझान हैं अब तक, जब तक ये पांचवा दौर पूरा, जब तक ये बारहवां, ये पांचवा दौर पूरा होगा, हम बहुमत में आ चुके होंगे।
बारह सीट,
बाकी जो दो बचेंगे उसमें हमको आगे बढ़ना है।
बात आप ये कह रही हैं लेकिन कंट्राडिक्टरी थोड़ा सा है क्योंकि जो बेटे हैं आपके मयंक, वो जाकर के अखिलेश से मिला है और अखिलेश ने ट्वीट कर दिया, तो आपकी ओर से, परिवार की ओर से एक संदेश नहीं वोटरों को गया है?
नहीं, कोई वो नहीं। मैं तो दिन भर देखिए आपने मेरा गला देख लिया, मैं लगातार कैंपेन कर रही हूँ। लोकतंत्र है, कोई कहीं भी हो सकता है, लेकिन अभी मयंक जी तो राजनीति प्रारंभ कर रहे हैं।
तो अपील कर रहे हैं वोट के लिए, आप क्या कहेंगे आज के दिन?
आज हम बहुत प्रसन्न है कि फिर से एक बार मौका मिला है वोट डालने का। बस मेरी अपेक्षा यही है शहर उत्तरी के मतदाताओं से कि हर बार वोट कम पड़ता है यहाँ पे, तो इस बार वो बाहर निकल के जो उससे और सत्तर अस्सी परसेंट वोट करेंगे।
तो Rita bahuguna Joshi के पति पूरनचंद जोशी अपील कर रहे हैं कि अधिक से अधिक लोग निकल करके वोटिंग करें। कैमरामैन मोहित कासले के साथ रविकांत, ABP News, प्रयागराज।